नमस्से, मैं हूँ सचन्गोयल और आपका स्वागत करता हूँ एकुंजी चैनल पर और उसके साथ पेट अच्छी तरह से साफ होना भी बहुत जरूरी है जिन लोगों का पेट सुबह पूरी तरह से साफ नहीं होता है या कब्ज की समस्या बनी रहती है तो ऐसे में पचने के बाद भोजन का कुछ भाग हमारी आतों में चिपका रह जाता है और ये चिपका हुआ बोजन धीरे धीरे सड़कर शरीर में ऐसेडिटी और गैस की मातरा को बढ़ता है जब पेट साफ नहीं होता तो ठीक से भूग भी नहीं लगती है और रात को अच्छी नींद भी नहीं आती है धीरे धीरे इसका असर हमारी तचा और बालों पर भी दिखाई देने लगता है पेट साफ नहीं हो तो पूरे दिन थकान और भारीपन महसूस होता रहता है इससे लगातार आलस आता है और काम में भी मन नहीं लगता है लंबे समय तक कब्ज या पेट की समस्या बनी रहने से मोटापा, पेट में गैस बनना, पाइल्स, बवासीर, पेट में अलसर, तचापर तिल या मस्से होना और लीवर में खराबी आने जैसी गंभीर बिमारियां होने की बहुत अधिक संभावना रहती है विशेश रूप से महिलाओं में पेट की खराबी का सीधा असर उनके मासिक धर्म और जनन तंत्र से जुड़े दूसरे अंगों पर भी होता है आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा पेट साफ करने और कबज इसे छुटकारा पाने के लिए एक सबसे असरदार घरेलो नुस्खे के बारे में जिसके पहले ही इस्तेमाल से असर दिखना शुरू हो जाएगा और रोजाना सुबह उठते ही पेट पूरी तरह से साफ होने लगेगा तो चलिए बात करते हैं रात को सोने से पहले लिए जाने वाले इस नुस्खे के बारे में इस नुस्खे को बनाने के लिए हमें जुरूरत होगी जीरा पाउडर, अजवायन पाउडर, धनिये के बीजों का पाउडर, काला नमक, हल्दी पाउडर, सौट यानि अदरक का पाउडर और पूदेने की पत्तियों का पाउडर ये सबी चीजें आपको रसोई में आसानी से मिल जाएंगी, एक कटोरी में दो बड़े चमच जीरा पाउडर, दो बड़े चमच अजवायन पाउडर, एक छोटा चमच धनिये के बीजों का पाउडर, आदा छोटा चमच काला नमक, आदा छोटा चमच हल्दी पाउडर, एक चोटा चमच सौट यानि अद्रक का पाउडर और एक चमच सूखी हुई पूदेने की पत्तियों का पाउडर डाल कर सारी चीजों को अच्छी तरह से मिला लें. अब रात को खाना खाने के एक घंटे बाद इस तैयार चोट की सिर्फ एक चमच लीजिए और इसको एक ग्लास गरम पानी में मिला कर दस मिनट के लिए रख दीजिए. दस मिनट बाद जब ये थोड़ा ठंडा हो जाएगा तब इसको पी लीजिए. रोजाना रात को खाना खाने के एक घंटे बाद इस नुस्खे का इस तरह सेवन करने से सोते समय हमारी बोड़ी डिटॉक्स होने लगती है. और भोजन पूरी तरह पचने के साथ-साथ पेट में जमा गंदगी भी साफ होने लगती है. इसमें मौझूद सौंट, अजवायन और जीरा भोजन को अच्छी तरह से पचाता है और आतों में चिपकने नहीं देता. साथ ही ये भोजन में मौझूद सारे जरूरी पोशकत्तों को हमारे शरीर में पूरी तरह से पहुचाते हैं. इसमें मौझूद पोदीना हमारे पेट को ठंड़ा बनाए रखने का काम करता है. इस नुस्खे का रात में इस्तेमाल करने के बाद अगली सुबह आप देखेंगे कि आपका पेट बड़ी आसानी से पूरी तरह से साफ हो जाएगा और आप बहुत हलका महसूस करेंगे. एक हफ़ते में ये नुस्खा कब्स को बिल्कुल ठीक कर दिता है. अगर कब्स बहुत पुरानी है तो आप इस नुस्खे को हर एक या दो दिन छोड़ कर एक महिने तक इस्तेमाल करें. इसके इस्तेमाल से कब्स की समस्या हमेशा हमेशा के लिए पूरी तरह ठीक हो जाती है. पेट साफ करने या कब्स दूर करने के लिए हमें कोई दवाई नहीं लेनी पड़े. इसके लिए अपने खान पान में ज्यान देना बहुत जरूरी है. इसके लिए हर बार खाना खाते समय उसे अच्छी तरह चबा चबा कर खाएं और खाते समय छोटे निवालों का इस्तेमाल करें. दिन भर में पानी ज्यादा से ज्यादा पीएं क्योंकि पेट साफ नहीं होने और कब्स बनने की समस्या शरीर में पानी की कमी होने की वज़े से ही होती है. इसलिए कोशिश करें कि दिन में 7-8 गलास पानी जरूर पीएं. साथ ही ज्यादा से ज्यादा फाइबर वाली चीज़ें अपनी रोजाना डाइट में खास कर रात के भोजन में जरूर शामिल करें जो लोग खाना जल्दी जल्दी खाते हैं या भोजन को ठीक तरह से नहीं चबाते हैं उन्हें कब्स और गैस की समस्या होती ही है इसलिए खाना धीरे धीरे और अच्छी तरह चबा चबा कर खाएं बिना तरल वाली सूखी चीज़ों को पचाने में हमारे बेट को बहुत मशक्कत करनी पड़ती है और साथ ही बाहर का तलावा भोजन भी हमारी पाचन शक्ती को कमजोर बनाता है इसलिए खाने में ज्यादा सूखी चीज़ें और बाहर का जंक फूड कम से कम खाएं इसके अलावा रात का भोजन सोने से कम से कम 2-3 घंटे पहले जरूर कर लें अगर आप इन सभी नियमों का रोजना पालन करते हैं तो पेट साफ करने के लिए आपको किसी भी नुस्के या दवाई की आवशक्ता नहीं होगी उमीद है कि आज कहे वीडियो आपके लिए बहुत कारगर सिद्ध होगा आप इसे फॉलो कीजिए और मेरे इसी तरह के बहुत आसान घरे लून उसके देखते रहने के लिए एकुंजी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए